व्रत की रेसिपी आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। जी हाँ, साबूदाना की खिचड़ी। ये देख रहे होंगे आप, साबूदाना की खिचड़ी मोती जैसे खिले खिले से हैं और ये लिक्विड फॉर्म में है। तो खिचड़ी गीली ही अच्छी लगती है। तो साबूदाना का सूखा खिचड़ी भी बनता है। मेरे पहले पुराने वीडियो में मैंने डाल दिया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। लेकिन सही मायने में देखा जाए तो खिचड़ी इसी तरह की होती है, गीली सी। इस एक कटोरी खिचड़ी व्रत में अगर आप खा लेंगे ना तो आपको तीन से चार घंटे बिल्कुल भी भूख नहीं लगेगा और बहुत एनर्जेटिक आप रहेंगे। ये देखिए ट्रांसपेरेंट सी खिचड़ी बनकर तैयार है। तो hello everyone, welcome to my Brijrajkitchen. तो करना क्या है, बस एक कढ़ाई को गर्म करना है जिसमें एक बड़ा चम्मच हम घी का इस्तेमाल करेंगे। आप किस, आप इसकी जगह सेंगदाना के तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा चम्मच सौंफ डाल देंगे और आधा चम्मच जीरा। मैंने यहाँ दो बारीक कटी हरी मिर्च डाल दिया है। अगर आप तीखा कम खाना चाहते हैं तो एक हरी मिर्च का इस्तेमाल करें। अब इनको एक मिनट भून लेते हैं, हल्का सा, हल्का गोल्डन कलर आने तक। अब यहाँ पर मैंने एक बड़ा आलू को छोटे-छोटे स्लाइस में काट लिया है, छोटे-छोटे पीसेस में। अब इनको हमें भून लेना है। तो आलू को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है पहले और एकदम स्लो फ्लेम पर ढक कर तकरीबन इसको हमें अस्सी परसेंट तक पकाना है। इससे क्या हमारी खिचड़ी जल्दी हो जाएगी। अस्सी परसेंट हो गए हैं। चलिए ये देखिए हमारा आलू अच्छी तरह से पक चुका है। अब यहाँ पर डालेंगे आधा चम्मच से थोड़ा सा कम धनिया पाउडर और यहाँ डाल रही हूँ दो चुटकी लाल मिर्च पाउडर। थोड़ा सा मुझे तीखा खाना था इसलिए, आप चाहे तो लाल मिर्च को, लाल मिर्च पाउडर को स्किप कर सकते हैं। मसालों को भी हमें इसमें अब भून लेना है। फ्लेम एकदम स्लो रखेंगे, स्लो फ्लेम पर हम भूनते हैं। अब यहाँ पर हम डालेंगे एक टमाटर बारीक कटा हुआ। तो टमाटर में से जो पानी रिलीज़ होगा ना, उससे क्या मसाले अच्छे से भून जाएंगे हमारे। दो मिनट इनको भी भून लेते हैं अच्छे से। तो ये देखिए दो मिनट मैंने भून लिया है। अब यहाँ मैं साबूदाना का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो ये साबूदाना देखिए मैंने तीन घंटे पहले भिगा लिया था। तो साबूदाना को हम धुल देंगे, तो जितना साबूदाना रहेगा ठीक उतना ही पानी हम डालकर रख देंगे। इससे क्या हमारे दाब साबूदाना ना मोतियों जैसे खिले खिले से अच्छे से फूल जाएंगे। आप इसकी जगह कच्चे संगदाना, साबूदाना का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कच्चे साबूदाना का जब आप इस्तेमाल करेंगे तो कुक होने में यानी कि पकने में बहुत ज़्यादा टाइम लेगा। तो मैं आपको सजेस्ट यही करूँगी, अगर साबूदाना को आप भिगो के इसकी खिचड़ी बनाएंगे ना तो ये जल्दी बन जाएगा और गैस की भी आपकी बचत हो जाएगी, प्लस टाइम की भी। तो साबूदाना को भी मैंने आलू के साथ भून लिया है एक मिनट। अब यहाँ पर मैं डेढ़ ग्लास पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो आप यहाँ डेढ़ से दो ग्लास पानी का इस्तेमाल करें। तो मैंने यहाँ बड़े ग्लास से डेढ़ ग्लास पानी डाल दिया। इनको अच्छे से मैं मिक्स कर ले रही हूँ। तो ये देखिए अच्छे से सारा मिक्स हो गया है। आप चाहें तो इसमें सेंधा नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं, मैंने स्किप कर दिया है। यहाँ पर सींगदाना भी मैंने भून कर रखा था, दो चम्मच सींगदाना भी डाल दिया है। मैं व्रत में नमक नहीं खाती, यानी कि मैं नमक का इस्तेमाल नहीं करती, इसलिए मैंने यहाँ पर सेंधा नमक यानी कि व्रत वाले नमक का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है। तो यहाँ देखिए दस मिनट स्लो फ्लेम पर मैंने इनको छोड़ दिया था पकने के लिए। तो देखिए पकने के बाद एकदम मोती जैसे मेरी कढ़ाई में साबूदाना तैरने लगे हैं, यानी कि ये पकना शुरू हो गया। दस मिनट हो चुके हैं, इनमें थोड़ी सी कसर और रह गई है, हल्का सा इनको ट्रांसपेरेंट होने तक पकाना है। तो इन्हें वापस मैं इनको स्लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए और छोड़ दे रही हूँ ताकि ताकि हमारा खिचड़ी अच्छे से पक जाए। तो टोटल पंद्रह मिनट लगे हैं मुझे खिचड़ी तैयार होने में। पंद्रह मिनट के बाद मैं इन्हें फिर से चेक कर रही हूँ। ये देखिए, अब जाकर मेरा खिचड़ी बनकर एकदम परफेक्ट तैयार हो चुका है। तो ये देखिए, इसके दाने एकदम साइड से ट्रांसपेरेंट हो गए हैं और ये अच्छी तरह से पक गया है। और खिचड़ी को बहुत ज़्यादा मत पकाइए, नहीं तो एकदम ट्रांसपेरेंट हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। अब गैस को यहाँ बंद मैंने बंद कर दिया है। यहाँ पर डालेंगे हम ढेर सारी धनिया की पत्ती। इससे क्या फ्लेवर बहुत अच्छा लगेगा और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगने वाला है। तो देखिए, देखने पे इतना अच्छा लग रहा है ये खिचड़ी, तो खाना भी कितना मज़ेदार होगा। तो मैं यहाँ बाउल में निकाल कर दिखा रही हूँ आप लोग को। ये देखिए, ट्रांसपेरेंट खिचड़ी। एक कटोरी अगर आप व्रत में से खा लेंगे तो आप तीन से चार घंटे आपको भूख बिल्कुल भी नहीं लगने वाला है और बहुत ही ताकत देगा आपको। तो इस तरह की खिचड़ी इस व्रत में आप ज़रूर बनाएं। इस रेसिपी, इस व्रत वाली रेसिपी को आप कभी भी बना सकते हैं। देखिए, मैं चम्मच से निकाल कर देख दिखा रही हूँ आप लोग को। ये मेरी ट्रांसपेरेंट साबूदाना की खिचड़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे सादा भी खा सकते हैं, इसमें आपको सब्जियों की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने इनमें टमाटर और आलू ऐड कर दिए हैं। तो इस खिचड़ी बनकर परफेक्ट तैयार हो चुकी है। अगर आप मेरा वीडियो देख रही हैं तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरी तरह से आप खिचड़ी ज़रूर बनाएं।